हेलो दोस्तों, welcome to DBS nursery. DBS nursery में आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम जिस पौधे की बात कर रहे हैं, इस पौधे का नाम चित्रक है। तो चित्रक में जैसे कि इसकी पहचान के बारे में हमने पिछले वीडियो में जैसे बताया था, तो आज हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करेंगे, क्योंकि हमारे भारतवर्ष में बहुत सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो कि अंग्रेजी दवाओं से काफ़ी बेहतरीन उसका रिजल्ट आता है और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो आज हम इसके फ़ायदे की बात कर रहे हैं। तो नाक से खून बहने पे कैसे हम इसका यूज करके और उसको सही कर सकते हैं। तो सफ़ेद चित्रक के चूर्ण 2 ग्राम लेकर शहद के साथ मिलाकर खाने से नकसीर यानी नाक से खून बहना आना बंद हो जाता है। और भी इसके फ़ायदे हैं। यदि किन्हीं को सर्दी खांसी जुकाम हो तो उसमें कैसे यूज करना है, तो चित्रक सर्दी खांसी, नाक का बहना, कुष्ठ साध्य रोग, क्षय रोग यानी टीबी जिसे बोलते हैं, बैक्टीरिया या गांठों को ठीक करता है। ये सभी बीमारियों में इस्तेमाल होते हैं। यह जुकाम के लिए अति उत्तम औषधि है। 10 ग्राम चित्रक लेह को सुबह शाम खाने से खांसी, दम फूलना, हृदय रोग में काफ़ी लाभ होता है। अब इसकी बात कर लेते हैं चर्म रोग में। तो चर्म रोग में चित्रक की छाल को दूध या जल के साथ पीसकर कुष्ठ या और त्वचा के दूसरे प्रकार के रोगों में लेप करने से काफ़ी आराम मिलता है। नेक्स्ट बात कर ले इसके बेनिफिट की, फ़ायदे की। तो अतिसार रोगों में चित्रक की जड़ का चूर्ण आधा ग्राम छाछ या गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार लेने से अतिसार और गिरहनी का रोग नष्ट होता है। इस तरह के और भी बहुत सारे मेडिसिनल बेनिफिट है जो कि यूट्यूब में देखेंगे तो मिल जाएगा। अगर किन्हीं को इस तरह की पेड़ पौधे की आवश्यकता है तो वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर संपर्क कर ले, उनको घर बैठे पूरे भारत में कहीं भी उपलब्ध करा दिया जाएगा। आपने जो अपना कीमती समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।